एलो दोस्तो वेलकम टूमरी दोस्तो इस वीडियो में आप लोगो दिखाऊंगा एक Android का मज़िदत ट्रिक दोस्तो आप लोग एक Android यूजर हो तो आप लोग आपका फोन में कभी ना कभी जोरूद देशा होगा की call bearing का option दोस्तो call bearing क्या होता है इसको कैसे आप लोग इउस कर सकतो है इसको कैसे active कर सकतो कैसे directive कर सकतो है इस वीडियो में आप लोगो तोटाल जान करी देने बाला हूँ दोस्तो जोरूर आप लोग वीडियो को सुरू से last तक लेखना तभी आप लोगो समझ में आएगा call bearing क्या होता है इसको कैसे use करना है ठीक है तो दोस्तो call bearing है आप लोग इहां पर call bearing का option को enable करके आपका call को रोख सकतो आपका outgoing call बंद कर सकतो है और आपका incoming call भी बंद कर सकतो है यह है call bearing का फाइदा ठीक है तो दोस्तो आप लोग को sim नहीं up करना होगा आपको mobile को flight mode नहीं on करना होगा, आप लोग तब भी आपका call को रोक सकतो है कहों मिलेगा आपका फोन में पीद्टाइना सेटिंगी से प्टाइन में इझता हूँ कहां पर कॉल बड़रिंग का अपशन मिलेगा र cannabis फोन में फोर विस neither do डिया हूँ Pakistan यह पर Smileց में इसलिम केके नहीं और butterfly on में देखिए कि अर लिए Woo pum चाहरा बेरिंग पन्ती को पर मेरे diplomatic option मेरेको मेरे को हमिल गाया है ठीके तुम्हों यहांपर क्लिक करते हैं यहांपर क्लिक करनेके बाद मेरे पास यह 2 सीमें jiw और ID.I.M. इ 고ी seminar& ID.I.M. мे click करते हैं simply आपका mobile screen में जाना होगा callpad में callpad में जाने के बाद दोस्तो आप लोगो type करना होगा यहाँ पर star three one has तो फिर आप लोगो call करना होगा देखिए दोस्तो यहाँ पर so कर रहा है outgoing caller ID service was enabled तो यहाँ पर बोल रहा है कि outgoing caller ID service मेरा mobile में enabled होगा है तो आप लोग इसको disabled करना चाहता हो तो कैसी इसको disabled कर सकते हो दोस्तो इसको disabled करने के लिए आप लोगो करना होगा क्या आप लोगो करना होगा यहाँ पर has three one has तो फिर आप लोग call करो देखिए दोस्तों यहाँ पर outgoing caller ID service has been disabled तो यह disabled होगा है तो दोस्तो मैं एक बड़ आप लोगों को एनिवेल करके दिखाता हूँ, यहाँ पर एनिवेल करने के बड़ मेरा मुबाइल से जा रहा है या नहीं जा रहा है तो मैं simply यहाँ पर एनिवेल करने के बड़ कास्टोमर के रहा है, मेरे को बोल रहा है कि Please enable your call setting option CLI ठीक है तो मेरे को बोल है मैं call setting option में जाकर मेरा को जो है CLI option को choose करना पड़ेगा उसको disable करना पड़ेगा ठीक है तो आप लोग इसको disable कैसे कर सकतो आप लोग उसको disable कर सकतो मैंने आप लोग को दीखा दिया has start sorry has 3 या आप लोग अगर मुबाइल में में type कर हो तो वो disable हो जाएगा ठीक है तो दोस्तो आप लोग अगर उसको enable करते हो तो आपका mobile में कहां पर कौन सा option on हो जाता है इसके बाद आपका mobile से call नहीं जा रहे है ठीक है तो दोस्तो देखिए यहां पर my number network default hide number so number ठीक है तो में आप लोग को दिखा था हूँ वो disable करने के बाद एक बार में आप लोग को दिखा था हूँ यहां पर देखिए के hide number में में अभी ठीक है ठीक है तो में मेरा जो quality option को जो है disable करता हूँ health 3 1 health ठीक है तो देखिए outgoing caller service has disabled हो गया है ठीक है आप लोग अगर star 3 1 health को input करता हूँ है आप का mobile में तो आपका जो है यहां से जो option रहता है आपका mobile में अपका mobile में जो option रहता है अपका mobile में पर याज़सान रहता है माई नंबर डिस्प्लेर meanette history हाइड नंबर तो सो नंबर जो option तो मैं आप कर सकते हैं इहां से नमर में कर सो तो आपका कॉल चौरू हो जायेगा और आपने से भी कर सकते हो तो ह्यास्टतो तो हैस्ट्रीवाज हैस् दोस्तो तो अप लोग को समझ में आगा एक ऐसे कारना है उसके बाद का जो अपसान होता है दोस्तों में आप लोग को दिखा था हूँ तो अगर आप लोग incoming or international call को भी बंद करना चाहते हो तो आप लोग कैसे बंद करना होगा तो आप लोग इहां पर देख सकते हो reject all incoming call तो आप लोग को simply यहां पर click करना होगा एंटर पासवर्ड तो इहां पर आप लोग कौन सा पासवर्ड देना होगा आप लोग को जो पासवर्ड देना होगा आपका सेट का आपका हैंसेट का जो डिफॉल्ट एक पासवर्ड रहे थे आप लोग को वो पासवर्ड देना होगा ठीक हैं वो पासवर्ड देना होगा त तो दोस्तो वो डिफर्ट पासवाट क्या होता है, आपका SIM का पासवाट नहीं तोस्तो आपका HANDSET, आपका GIST company का HANDSET आपके पाद होगा, उसी कामपशावड पासवाट उस और अगर default password रहे तो password आप लोग को देना होगा यह password आप लोग को service center से मिल जाएगा और आप लोग internet में search आपका model number देखा search का भी password ले सकते हो ठीके, वो password यहापर देने के बाद दोस्त आपका जो a option on हो जाएगा और आप लोग को disable करना जाएगा तो सेम प्रोसेस होगा पर password input करना तो disabled हो जाएगा ऐसे आप लोग incoming call और internet call को भी यहापर रोख सकते हो bond कर सकते हो ठीके, तो दोस्तो मैं आप लोग को दिखा दिया आप लोग call bearing को कैसे use कर सकते हो और इसका फाइदा क्या है और दोस्तो बहुत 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 को साथ ऐसा भी होता है कि मैंने जो आप लोग को दिखाए था दियार customer, please enable your call setting option CLI दोस्तो यह भी आप लोग को साथ बहुत time होता है मेरे पर भी बहुत साथ कास्टोमर आता है कि sir मेरे mobile से call नहीं जाए आप लोग इहां से भी करच सथ हो हो जो आपका call जाना चालू हो जाएगा दोस्तो आज का वीडियो में इतना ही वीडियो आप चलागा तो please वीडियो के लाइक करना और दोस्तो भीडियो को जोरू आपका फ्रेंड के साथ आपका फि loneliness identific चीखे उस तो मिलते हैं नेक्स बीडिये में थैंक्यू वाय वाय टेकर जाहिंद